How to easily 3 star the Golden Sand and 3 Starry Night Challenge without any complicated steps. सबसे पहले हम लोग को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ करनी है जो कि यहाँ पे होगी सिंगल इन्फर्नो की एकदम स्ट्रेट लाइन में हमको वार्डन को ग्राउंड मोड पे सिलेक्ट करके ड्रॉप करना है। तो यहाँ पे हम लोग वार्डन को ड्रॉप करते हैं एंड जैसे ही क्लैन कैस्टल बाहर निकलेगा, देखना क्लैन कैस्टल बाहर निकला, थोड़ा सा वेट करना है एंड फिर हमको वार्डन की जो फायर बॉल वाली एबिलिटी है उसका यहाँ पर यूज़ कर लेना है। तो ये पूरा रीजन उड़ चुका है। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, वार्डन को छोड़ देना है, ऊपर की तरफ आना है। यहाँ पे आपको ड्रॉप करना है अपना एक आइस गोलम, फिर आपको दो बलून यहाँ पे, दो बलून यहाँ पे, दो बलून यहाँ पे और फिर अपने दोनों के दोनों हेड हंटर्स। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों हीरो टेक डाउन होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोनों ही हेड हंटर्स आपको ड्रॉप कर देने हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये देख सकते हो जैसे कि दो अपनी रॉयल चैंपियन और अपनी अपोनेंट क्वीन टेक डाउन हो चुकी है। इसके बाद आपको क्या करना है वो ध्यान से देखो भाई, यहाँ पे आपको जो ये एलिक्सर स्टोरेज दिख रहा है इस वाली जगह आपको यहाँ पे अपनी क्वीन को ड्रॉप करना है, ठीक है। यहाँ पे देखो क्वीन को हम लोग ड्रॉप करते हैं एंड इसकी जो जायंट अवेलेबिलिटी है उसको यूज़ करके पूरा एरिया क्लियर, पूरी लाइन से हम लोग सारे डिफेंसेस को उड़ा देते हैं। यहाँ तक काफ़ी ईजी था, आप समझ गए होगे। इसके बाद क्वीन को बचा लेना भाई, जैसे यहाँ पे देखो अपना सिंगल इन्फर्नो लॉक हो जाए, इनविजिबल स्पेल डाल देना, ठीक है। क्वीन बच जाएगी इस तरीके से। यहाँ पे आपको अपना एक डाल देना है ये वाला स्केलेटन स्पेल, तो ये मोनोलिथ इस पे टारगेट हो जाएगा प्रॉबेबली, यस। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कितना डिस्ट्रैक्शन क्रिएट हमने किया है इस मोनोलिथ के लिए अपने सिंगल इन्फर्नो और जो भी यहाँ पे डिफेंसेस थे उनके लिए। अब इसके बाद देखो क्या करना है आपको, थोड़ा सा वेट करना है ऑब्वियसली, क्योंकि हमारी अभी रॉयल चैंपियन जो है वो भी अपना काम कर रही है, तो थोड़ा सा हम वेट करेंगे। एंड जो इनविजिबल स्पेल बचा उसे हमें इन्वेस्ट करना है अपनी रॉयल चैंपियन के ऊपर, जो कि आप इस मोनोलिथ जहाँ पे देख रहे हो इसके पास हम लोग ये करेंगे। तो पहले हम लोग एक काम करते हैं, वेट करते हैं, यहाँ पे हम लोग ड्रॉप कर देंगे इस इनविजिबल स्पेल को, तो रॉयल चैंपियन आराम से यहाँ पे ये डिफेंसेस को टेक डाउन कर सकती है। अब गाइस इसके बाद आप देखो अभी तक टाउन हॉल हमको नहीं मिला है, तो वो कैसे मिलेगा उसके ऊपर आते हैं बहुत ही जल्दी। फिलहाल अपनी रॉयल चैंपियन मरने वाली है, अपना काम करके भाई मर चुकी है। एंड यहाँ पे हम लोग ड्रॉप करेंगे अपना एक इन्फर्नो ड्रैगन, यहाँ पे ड्रॉप करेंगे अपना एक drag super dragon and rest of the four super dragon कहाँ पे ड्रॉप होंगे वो आप देखो भाई, यहाँ पे अपने rest of the four super dragons drop होंगे। एंड रेस स्पेल को आपको बचा के रखना है, एकदम स्टार्टिंग में यूज़ नहीं करना है। चैलेंज थोड़ा सा ट्रिकी है, आप इतने सारे स्टेप्स को इतने अच्छे से फॉलो करोगे तब जाके बड़े मुश्किल से 3 स्टार होगा। बट ऑफकोर्स ये सारे स्टेप्स मैंने आपको ट्राई किया ईजी वे में समझा दूं ताकि आपके लिए कोई इशू ना हो। I hope this video helped you. And इस तरीके से आप लोगों को चैलेंज को 3 स्टार करना है। एंड यहाँ हमारा चैलेंज 3 स्टार होगा कि नहीं, तीन तीन चार चार सुपर ड्रैगन बचे होना तो चाहिए भाई, हो जाएगा। चलो भाई बहुत सारे सुपर ड्रैगन बचे हैं, ईजिली हो गया। तीन तीन सुपर ड्रैगन की हेल्थ काफ़ी अच्छी खासी बची होने के बाद ये 3 स्टार हुआ है। सो I don't think ये इतना ज़्यादा हार्ड था, बस थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको सारे स्टेप्स को अच्छे से फॉलो करना है एंड आपका चैलेंज भी 3 स्टार हो जाएगा। अभी बहुत सारी चीज़ें आई हैं गेम में, इजिप्ट सीजन आया है तो सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे एक्सप्लोर किए। Scenery गाइस अपनी इजिप्ट वाली मुझे बहुत ही पसंद आई, ये Scenery I think बहुत ज़्यादा यहाँ पे वर्थ it रहेगी लेना। एंड ये Scenery जो है बहुत जल्दी गेम में अवेलेबल हो भी जाएगी। साथ ही में चेक कर लेते हैं हमको रिवॉर्ड्स क्या मिले। एंड इस बात करें रिवॉर्ड्स की तो हमको यहाँ पे 25 जेम्स एंड एक हीरो पोशन मिला है। काफी सारी चीजें आने वाली है clash of clans में इस इजिप्ट सीजन में, तो सारी चीजों के लिए अपडेट रहने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए keep clashing and peace out.